अस्सलाम वालेकुम, welcome to mathematics with Codanics। इस लेक्चर में हम ग्रुप थ्योरी का जो थर्ड कॉन्सेप्ट है उसको डिस्कस करने जा रहे हैं और वो है Cartesian product। Cartesian product क्या होता है, डेफिनेशन देखते हैं। According to definition, the Cartesian product of two sets A and B is a new set of A cross B containing the elements of the form A B, where A belongs to set A and B belongs to set B. इसको किस तरीके से लिख सकते हैं? A cross B is equal to A cross B is a set such that A belongs to capital A set and B belongs to set B. इस डेफिनेशन में क्या चीज है जी? Cartesian product जो है वो सेट A और B का इन दोनों से बनाया हुआ एक तीसरा सेट होता है जो कि A cross B से हासिल होता है, और उसके जो एलिमेंट्स होते हैं इस तरीके से होते हैं कि वो उसकी फॉर्म एक ऑर्डर्ड पेयर में हो और ऑर्डर्ड पेयर का जो फर्स्ट एलिमेंट है वो A हो और सेकंड एलिमेंट B हो, और इन ऑर्डर्ड पेयर की तरतीब इस तरीके से हो कि ये जो इसका फर्स्ट एलिमेंट है वो सेट A में बिलोंग करता हो और जो सेकंड एलिमेंट B है वो सेट B से बिलोंग करता हो। तो जो इस तरीके से सेट बनेगा A cross B का उसको हम Cartesian product बोलते हैं। दो sets उस उनके एलिमेंट्स को, दो sets उनके एलिमेंट्स के साथ बनाया हुआ थर्ड एक न्यू सेट जिसमें जो एलिमेंट्स हैं उसके उसकी फॉर्म इस तरीके से हो कि ऑर्डर्ड पेयर में हो, उसमें ऑर्डर्ड पेयर में जो पहला एलिमेंट है वो सेट ए से बिलोंग करता हो, सेकंड एलिमेंट सेट बी से बिलोंग करता हो। तो ये जो सेट नया सेट बनेगा इसको हम Cartesian product बोलेंगे। इसकी हम एग्जांपल देखते हैं। मेरे पास एक सेट ए है जिसके एलिमेंट्स हैं वन टू, सेट बी है मेरे पास थ्री एंड फोर। अब सेट ए के दो एलिमेंट्स हैं और सेट बी के दो एलिमेंट्स हैं। यहां पे मुझे फाइंड करना है Cartesian product, जिसको ए क्रॉस बी भी बोलते हैं। Cartesian product कैसे निकलेगा कि आपने पहले देख लेना इसकी फॉर्म किस तरीके से होनी चाहिए। इधर लिख लेते हैं जी, पहला जो एलिमेंट होगा उसमें फर्स्ट और सेकंड ये दो एलिमेंट्स आने चाहिए, इसका मतलब ये ए और बी इस फॉर्म में होंगे। अब ये Cartesian product कैसे बनेगा, कैसे ये नया सेट बनेगा, इसका जो मेथड बताने लगा हूं। जैसे हम मल्टीप्लाई करते हैं, लेट्स सपोज हमारे पास दो नंबर्स हों, एक सेट में थ्री और फोर हो, इनको मल्टीप्लाई करना है मैंने फाइव और सिक्स के साथ। मैं क्या करता हूं, थ्री को पहले फाइव के साथ मल्टीप्लाई कर देता हूं, उसके बाद थ्री को सिक्स के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, उसके बाद फोर को फाइव के साथ मल्टीप्लाई कर दें और उसके बाद फोर को सिक्स के साथ मल्टीप्लाई कर दें। सेम इसी मेथड से हमारा ये Cartesian product वाले एलिमेंट्स का सेट बनेगा। किस तरीके से बनेगा, इसको हमने क्या करना है, पहले इस एलिमेंट को इससे मल्टीप्लाई करना है या इसके साथ ऑर्डर्ड पेयर बना के लिखना है। पहले ये एलिमेंट इस एलिमेंट के साथ मिलके एक ऑर्डर्ड पेयर बनाएगा जो हमारा इसका फर्स्ट एलिमेंट बनेगा वन एंड थ्री। उसके बाद वन जो है इस एलिमेंट के साथ मिलके ऑर्डर्ड पेयर बनाएगा वन एंड फोर। उसके बाद ये एलिमेंट इसके साथ मिलके बनाएगा ऑर्डर्ड पेयर टू एंड थ्री। के बाद ये टू इस फोर के साथ मिलके बनाएगा टू एंड फोर। ये जो एलिमेंट हमारी इस सेटिंग में आए हैं ये हमारा एलिमेंट्स का सेट मिलके Cartesian product बनाता है। अब अगर हम इसमें ये जो सेट बनाए इसको देखना चाहें कि ये हमने जो डेफिनेशन में पढ़ा था, अ, मेथड, क्या वो उसी तरीके से है, हम चेक करते हैं। अब चेक करते हैं जी, पहला एलिमेंट इसमें है वन और थ्री के ऑर्डर्ड पेयर का। वन जो है सेट ए का हिस्सा है, थ्री जो है सेट बी का हिस्सा है। इसका मतलब ये एलिमेंट अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन ठीक है। सेकंड एलिमेंट में वन और फोर है एक ऑर्डर्ड पेयर, इसमें वन जो है एलिमेंट वो सेट ए का पार्ट है, फोर जो है वो सेट बी का पार्ट है। इसका मतलब second element according to definition ठीक है। थर्ड एलिमेंट में टू और थ्री का ऑर्डर्ड पेयर है, टू जो है सेट ए का हिस्सा है और थ्री जो है सेट बी का हिस्सा है। इसका मतलब ये ऑर्डर्ड पेयर भी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ठीक है। थर्ड, अ, हमने देख लिया। अब फोर्थ जो है, फोर्थ एलिमेंट में टू जो है सेट ए का पार्ट है, फोर जो है सेट बी का पार्ट है। इसका मतलब ये ऑर्डर्ड पेयर भी अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन ठीक है। अब अगर मैं यहां पे देखूं बी क्रॉस ए का, क्रॉस ए का जो Cartesian product है वो कैसे आएगा, इसका बी क्रॉस ए का Cartesian product जो है ये हमारा किस तरीके से हम फाइंड कर सकते हैं। इसके लिए पहले हमें लिखना पड़ेगा बी का सेट जो है थ्री एंड फोर, उसके बाद ए सेट लिखना पड़ेगा, ये है वन एंड टू। इसी मेथड के साथ बी क्रॉस ए आएगा। इसको देखेंगे जी, पहला एलिमेंट जो है वो आएगा थ्री एंड वन का, सेकंड आएगा थ्री एंड टू का, थर्ड आएगा फोर एंड वन का, फोर्थ आएगा, फोर्थ आएगा जी फोर और टू का।
अब देखें कि ये जो हमारे पास B क्रॉस A का Cartesian product आया है, क्या ये हमारा जो एलिमेंट्स का सेट है ये A क्रॉस B के इक्वल है? यहाँ पे वन थ्री है, इधर थ्री वन है, नो। इधर वन फोर है, इधर थ्री टू है, नो। इधर टू थ्री है, इधर फोर वन है, नो। टू फोर एंड फोर टू। देखें अब यहाँ पे जो एलिमेंट A क्रॉस B में A है, यहाँ पे वो B है। सेकंड एलिमेंट है वन फोर, लेकिन यहाँ पे इसका थर्ड एलिमेंट फोर वन है, मतलब इनकी प्लेस भी चेंज है और सेट भी चेंज है। तो इसीलिए Cartesian product में A क्रॉस B किसी भी सूरत में इक्वल नहीं होता B क्रॉस A के। कोई स्पेशल केस होगा जिसमें दो सेम सेट आ जाएंगे तो उस वक्त हमारा जो A cross B, B cross A के इक्वल आ सकता है, लेकिन जब सेट A और B के डिफरेंट एलिमेंट्स होंगे तो उस सूरत में A क्रॉस B का Cartesian product किसी भी सूरत में B क्रॉस A के Cartesian product के इक्वल नहीं आ सकता। जी तो मेरी कौम के नौजवानों, इस लेक्चर में हमने ये देखा है कि Cartesian product क्या होता है और इसमें एलिमेंट्स किस तरतीब से होते हैं और हम किस तरीके से Cartesian product फाइंड कर सकते हैं दो डिफरेंट sets का।
Codanics को सब्सक्राइब करें और ऐसे और लेक्चर्स सुनने के लिए यूट्यूब पर और गूगल पर mathematics with Codanics सर्च करें। अल्लाह निगहबान।